Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आपने होटलों और रेस्टोरेंट में तो Tandoori chicken बहुत खाए होंगे। आज मैं आपके साथ Tandoori chicken की ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी जिसे आप घर में बनाएंगे, घर के मसालों के साथ, वो भी बिना तंदूर और बिना ओवन के। हम इसे बनाएंगे कुकर में। है ना शॉकिंग कि Tandoori chicken वो भी कुकर में। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Tandoori chicken बनाने के लिए इस तरह से चिकन के थाई के पीसेस लेने हैं और इसमें डीप कट लगा लेना है। आपको इसके जॉइंट पे भी कट लगाना है ताकि जब इसे हम मैरिनेट करें तो इसके मसालों का फ्लेवर चिकन के अंदर तक जाए। आप देख सकते हैं मैंने हर तरफ से डीप कट लगाया है। इस तरह के थाई के पीसेस आपको आराम से चिकन वाला बनाकर दे देगा और इसी तरह से आपको सारे चिकन में कट लगा लेना है। चिकन के सारे पीसेस में डीप कट लगा लेने के बाद इसे हमें मैरिनेट करना है, जो कि हमारा फर्स्ट मैरिनेशन होगा। तो चलिए हम फर्स्ट मैरिनेशन करते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमें नमक ऐड करना है। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए। उसके बाद मैंने इसमें वन टेबल स्पून वाइट विनेगर डाला है। इसके जगह पे आप लेमन जूस भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालनी है, जिससे चिकन में अच्छा सा रेड कलर आएगा। और अब इसमें हमें डाल लेना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। ये मैंने टू टेबल स्पून डाला है। अब इन सारे मसालों को हमें चिकन के ऊपर अच्छे से रब करके लगाना है, ताकि जो हमने चिकन के ऊपर डीप कट लगाया है इनके अंदर सारे मसालों का फ्लेवर चला जाए और इसमें एक अच्छा सा कलर भी आ जाए। और अब हमें सेकेंड मैरिनेशन करना है। तो सेकेंड मैरिनेशन के लिए हमें एक कढ़ाई में दो चम्मच सरसों तेल डालना है और उसको गर्म होते ही हम इसमें बेसन डालेंगे। बेसन हमें वन टेबल स्पून डालना है और गैस की फ्लेम बिल्कुल लो करनी है और लो फ्लेम पे इसे एक से दो मिनट तक भून लेना है, ताकि बेसन का कच्चापन ख़त्म हो जाए और सरसों तेल का स्मेल भी ख़त्म हो जाए। और अब इसमें हमें हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करनी है। फ्रेंड्स, होटलों वाले और रेस्टोरेंट वाले Tandoori chicken जो बनाते हैं उसमें यही मेथड यूज़ करते हैं तेल ऐड करने का, जिससे उनका Tandoori chicken बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर कीजिए जब भी तंदूरी बनाइए। और अब एक खाली बोल लेनी है और उसमें सरसों तेल और बेसन के मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर लेना है। और अब इसी मिक्सचर में हमें बाकी सारे मसालों को ऐड करना है। तो सबसे पहले हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दही को मैंने छानने के लिए रख दिया था। ये हाफ कप दही है जिसे मैंने छानने के लिए एक छन्नी में रखा था ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी जो हो वो निकल जाए।
फ्रेंड्स, दही को जब भी छान कर आप यूज़ करेंगे तंदूरी के मसाले में तो आप देखेंगे कि इसका जो मसाला है वो बहुत ही थिक और बहुत ही क्रीमी टेक्सचर वाला बनकर तैयार होगा। और जब आप इस मसाले को चिकन के ऊपर लगाएंगे तो चिकन में बहुत ही अच्छे से कोटिंग होगी, बिल्कुल स्मूथ सा मसाला बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसमें हम बाकी मसालों को ऐड कर लेते हैं। हाफ टेबल स्पून घर का पिसा हुआ गरम मसाला डाल लिया है मैंने, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, साथ में अच्छा सा टेस्ट आने के लिए हाफ टेबल स्पून काला नमक भी डाल लिया है। और अपने chicken tandoori को चटपटा बनाने के लिए वन टेबल स्पून इसमें आमचूर पाउडर या चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। देगी लाल मिर्च पाउडर डाला है वन टेबल स्पून, साथ में हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और बस थोड़ा सा इसमें डाल लेना है कसूरी मेथी, ये रोस्ट करके मैंने डाला है। साथ में हाफ नींबू को स्क्वीज़ कर लेना है। नींबू के जूस को आप फर्स्ट मैरिनेशन में भी डाल सकते हैं और इस मैरिनेशन में भी डालना है। साथ में वन पिंच मैंने फूड कलर डाला है। फ्रेंड्स, फूड कलर डालने से ये होगा कि बिल्कुल रेड कलर का chicken tandoori मसाला बनकर तैयार होगा। जैसा कि आप होटलों या रेस्टोरेंट में देखते हैं कि chicken tandoori बिल्कुल रेड कलर का होता है, उसमें ये यही यूज़ करते हैं जिससे उनका मसाला परफेक्ट रेड दिखता है। और ये देखिए कितना प्यारा सा इसका कलर आया है। और चिकन को सेकंड मैरिनेशन में डालने के लिए ये मिक्सचर तैयार हो चुका है। तो ये चिकन है, अब इसके ऊपर हमें इस मिक्सचर को डाल देना है। और फ्रेंड्स, इस बात का भी ख्याल रखें कि जब आप चिकन को फर्स्ट मैरिनेशन में डाले हों तो उसमें अगर एक्स्ट्रा पानी हो तो उसे आप निकाल लें। तो इस तरह से फिर चिकन के ऊपर हमें इसे अच्छे से रब कर लेना है। चिकन को इस मैरिनेशन में डाल लेने के बाद हमें पाँच से छः घंटे तक के लिए छोड़ देना है। और अगर आपके पास टाइम है तो इसे आप होल नाइट के लिए भी मैरिनेट करके रख सकते हैं, जिससे आपका चिकन बहुत ही टेंडर और जूसी बनकर तैयार होगा। और अब हमें कुकर लेना है और कुकर को अच्छे से गर्म कर लेना है और गर्म कर लेने के बाद इसके ऊपर हमें चिकन के पीसेस को रख लेने हैं, जिसे हमने पाँच से छः घंटे तक के लिए मैरिनेट कर लिया था। फ्रेंड, पहले पाँच मिनट तक गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है, उसके बाद बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे हमें कुक करना है। और अब हमें क्या करना है कि कुकर से ये सीटी निकाल लेनी है और इसे निकाल लेने के बाद हम इसका रबर भी निकाल लेंगे, तो ये हमारा तंदूर बन जाएगा और इसी में हमें इसे कुक करना है। तो याद रखिए फ्रेंड्स, हमें कुकर की सीटी भी निकाल लेनी है और इसका रबर भी निकाल लेना है। और अब इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें पहले पंद्रह मिनट कुक करना है और जब पंद्रह मिनट कुक हो जाएगा फिर इसे हम खोलेंगे, फिर फ्लिप करके हम इसे दूसरे साइड से पंद्रह मिनट तक कुक करेंगे।
फ्रेंड्स, चिकन को कुकर में डाल के कुक करते हुए तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं, तो इसे हमें एक बार चेक कर लेना है। और आप देख सकते हैं इसमें कितना सारा स्टीम बन गया है। और अब इसे हमें फ्लिप कर लेना है और फ्लिप करके दूसरे साइड से भी हमें 15 मिनट तक इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे कुक करना है। चिकन को कुक होते हुए तकरीबन आधे घंटे हो चुके हैं, तो एक बार हमें इसे खोल के चेक कर लेना है। और आप देख सकते हैं कि चिकन ने बोन बिल्कुल छोड़ दिया है। ये देखिए, हम इसे चेक करके इस तरह से दिखाएंगे। और अब हमें क्या करना है, एक रोस्टिंग नेट लेनी है और उसके ऊपर चिकन के पीसेस को डाल लेना है। और डाल लेने के बाद इसे अच्छे से रोस्ट करना है जब तक इस पे ब्लैक ब्लैक स्पॉट ना आने लगे, जैसे tandoori chicken में होता है। और इसमें इसके धुएं से बहुत ही अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपके पास रोस्टिंग नेट नहीं है तो चिकन के पीसेस को आप हाथों में पकड़कर या सीखों में लगाकर आग के ऊपर अच्छे से रोस्ट कर सकते हैं। उससे भी आपका tandoori chicken का फ्लेवर आ जाएगा। चिकन के पीसेस को दोनों साइड से फ्लिप करके हमें अच्छे से इसे रोस्ट कर लेना है। फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम लो ही रखेंगे, अगर ज़्यादा इसे हाई करेंगे तो इसमें ऊपर ब्लैक ब्लैक स्पॉट हो जाएगा और जल जाएगा। अब इसके ऊपर हमें थोड़ा-थोड़ा बटर भी लगाना है जिससे tandoori chicken बिल्कुल जूसी हो। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा और कितना खूबसूरत लग रहा है ये देखने में। और ये देखिए फ्रेंड्स, परफेक्ट tandoori chicken बनकर तैयार हो चुका है, जिसे ना तो मैंने ओवन में बनाया है और ना तंदूर में, इसे मैंने कुकर में बनाया है, वो भी गैस पे। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार मेरे इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और देखिए आपके घर वाले कितने खुश हो जाएंगे। फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी? प्लीज़ हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।